हेलो दोस्तों, welcome to lecture number five of IBC. चार लेक्चर्स ऑलरेडी हमने कवर कर लिए हैं, आज देखते हैं फिफ्थ लेक्चर में क्या कवर करेंगे। हम कर रहे थे सीआईआरपी प्रोसेस के ऊपर बातें। हमने सेक्शन 12, सेक्शन 12A यहां तक हमने चीजें कवर कर ली थी। आज हम देखेंगे सीआईआरपी का process, timelines, checklist, procedure. Section 13 हमारा मोराटोरियम और पब्लिक अनाउंसमेंट के बारे में बात करता है। हम सेक्शन 13, 14 बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम देखते हैं कि सीआईआरपी प्रोसेस है क्या, सीआईआरपी के प्रोसेस में चीजें क्या-क्या आती हैं, टाइमलाइंस कैसे कैसे हैं, वो सब चीजें डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे सेक्शन वाइज। इससे क्या होगा ना, आपको एक बहुत अच्छा ओवरव्यू मिल जाएगा कि सीआईआरपी के प्रोसेस में हमने पढ़ना क्या क्या है। अभी तक आपको एक ब्रीफ मिल ही गया होगा कि सीआईआरपी का प्रोसेस शुरू कैसे होगा। अब इसके आगे की चीजें देखते हैं हम कैसे चलेंगी। अभी तक आपने पढ़ा था कि अगर कोई कॉर्पोरेट डेटर डिफॉल्ट करता है एक करोड़ का, तो उसके खिलाफ क्या कर सकते हैं हम, एप्लीकेशन टू एनसीएलटी डाल सकते हैं for initiation of CIRP, for initiation of CIRP. कौन कौन एप्लीकेशन लगा सकता है ये हमने डिस्कस कर लिया था, फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर और corporate applicant. Section number seven, section number eight, nine, section number ten, ये बात करते हैं कि फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर और कॉर्पोरेट एप्लीकेंट खुद कैसे लगा सकता है एनसीएलटी को application for initiation of CIRP. Form one में फाइनेंशियल क्रेडिटर एप्लीकेशन लगाता था, फॉर्म टू में हमारा क्या होता था कि अपनी कंसेंट देता था interim resolution professional to act as interim resolution professional. Section eight बात करता है डिमांड नोटिस भेज दो। सेक्शन नाइन बात करता है अगर डिमांड नोटिस का रिप्लाई नहीं आया, पेमेंट नहीं दी तो एप्लीकेशन लगा सकते हो आप एनसीएलटी को। ये क्या है, सेक्शन एट का एक फिल्टर था, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था। Form three, form four, form five. Form three हमारा डिमांड नोटिस के बारे में था, फॉर्म फोर हमारा था issue of invoice, copy of invoice आप भेज सकते हो। फॉर्म फाइव आपका application to NCLT. Section number ten में फॉर्म नंबर सिक्स में आप क्या लगा सकते हो, एप्लीकेशन टू एनसीएलटी। ये चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। उसके बाद हमने डिस्कस कर लिया था एनसीएलटी के पास फोर्टीन डेज का टाइम है, विद इन फोर्टीन डेज या तो एक्सेप्ट करेगा या रिजेक्ट। अभी के लिए मान लो एप्लीकेशन होगी एक्सेप्ट, रिजेक्ट करेगा तो उसको रेक्टिफिकेशन के लिए टाइम देगा, वो चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी। अभी के लिए मान लो एनसीएलटी ने क्या कर ली है, एप्लीकेशन कर ली है आपकी एक्सेप्ट, और इसी को हम क्या बोलते हैं, इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट। यहां तक आपने चीजें पढ़ ली थी। यहां से 330 दिन का टाइम था, 180 दिन प्लस 90 दिन की एक्सटेंशन, और मैक्सिमम कहां तक जा सकता है 330 दिन तक प्लस 60 डेज।
ये क्या है, एनसीएलटी एक्सटेंशन दे सकता है किसको, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी एनसीएलटी को, तब वो एक्सटेंशन दे सकता है। मैक्सिमम 330 दिन तक ये जा सकता है। अब ये अब हम आज देखेंगे कि एक सौ बीस, एक सौ अस्सी दिन की जो लिमिट है इसमें क्या क्या, इसकी टाइमलाइन क्या क्या है, आगे प्रोसीजर हमारा कैसे चलेगा, ताकि आपको एक ओवरव्यू मिल जाए, बहुत अच्छे से आपको समझ आ जाए कि सीआईआरपी का प्रोसेस चलता कैसे है। एनसीएलटी ने जिस दिन एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर ली, इसी को क्या बोलते हैं हम, इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट। इसी दिन क्या हो जाता है आपका इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट। एक चीज हमने और डिस्कस करी थी कि अगर ऑपरेशनल क्रेडिटर हमारा क्या करता है, प्रपोज नहीं करता इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल का नाम, तो एनसीएलटी मैटर को कहाँ रेफर करता है, आईबीबीआई के पास। और आईबीबीआई क्या करता है, एनसीएलटी को 10 दिन में रेफरेंस दे देता है, उसके बाद एनसीएलटी 30 दिन में अपॉइंट कर लेता है। ये चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी लास्ट क्लास में। आगे देखते हैं, इसके बाद क्या है, इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट के दिन क्या होता है, इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट होता है। इस दिन एक चीज और होती है, इस दिन क्या होता है, मोराटोरियम डिक्लेयर हो जाता है। मोराटोरियम डिक्लेयर हो जाता है। मोराटोरियम का मतलब अब आपके ऊपर कोई भी सूट नहीं लग सकता और जो पेंडिंग सूट थे उन पे भी एक होल्ड लग जाता है, उन पे भी एक स्टे लग जाता है। इसका मतलब कोई आपको कोर्ट नहीं लेके जा सकता, आपके ऊपर कोई सूट नहीं कर सकता, आपके ऊपर कोई केस नहीं कर सकता, क्योंकि आपका इंसॉल्वेंसी सीआईआरपी का प्रोसेस चल रहा है। क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सीआईआरपी में बहुत स्ट्रिक्ट टाइमलाइंस हैं, तो बाकी चीज़ों को हमने क्या कर दिया, होल्ड पे कर दिया, बाकी लीगल केसेस को हमने होल्ड पे कर दिया। इसको कहते हैं हम मोराटोरियम डिक्लेयर हो गया। इसका मतलब अब कॉर्पोरेट डेटर पे जिसका सीआईआरपी चल रहा है उस पर कोई भी सूट नहीं कर सकता। उसके बाद एनसीएलटी एक ऑर्डर और देगा, एनसीएलटी ऑर्डर देगा to interim resolution professional. Interim resolution professional को एनसीएलटी ऑर्डर देगा कि आप क्या करो, एक पब्लिक अनाउंसमेंट इशू करो, issue a public announcement PA, इसको हम क्या बोलेंगे, पीए, पब्लिक अनाउंसमेंट इशू करो टू रिसीव या फिर to invite claim with proof from creditor. हम क्या कर रहे हैं, दो न्यूज़पेपर में, एक इंग्लिश और एक रीजनल लैंग्वेज न्यूज़पेपर में, जहां registered office of company corporate debtor is situated या फिर जहां उसका प्रिंसिपल बिजनेस है, वहां पे हम क्या करेंगे, पब्लिक अनाउंसमेंट देंगे दो न्यूज़पेपर में, एक इंग्लिश और एक रीजनल लैंग्वेज या एक रजिस्टर्ड ऑफिस जहां सिचुएटेड है। प्लस हम सीडी की वेबसाइट पे और आईबीबीआई की वेबसाइट पे, दो न्यूज़पेपर में और दो वेबसाइट पे। दो वेबसाइट किसकी? सीडी की वेबसाइट अपनी खुद की अगर है इफ एनी, और आईबीबीआई की वेबसाइट पे पब्लिक अनाउंसमेंट क्या कर देंगे, पब्लिश कर देंगे कि जिस जिसको क्लेम्स देने हैं इस सीडी के इस सीडी के अगेंस्ट, सीडी ने किसी का पैसा देना है तो आप हमें क्लेम सबमिट कर सकते हो। ये पब्लिक अनाउंसमेंट, ये public announcement with in three days देगा। वैसे तो कोड में लिखा है कि ये पब्लिक अनाउंसमेंट आपको इमीडिएटली देनी है। क्या देनी है ये public announcement? Interim resolution professional को इमीडिएट देनी है, इमीडिएटली देनी है, but not later than three days. Maximum आपके पास तीन दिन का टाइम है। विद इन थ्री डेज आपको क्या करनी है, ये पब्लिक अनाउंसमेंट, ये पब्लिक अनाउंसमेंट आपको देनी है। कितने? दो न्यूज़पेपर में और एक सीडी की वेबसाइट पे और एक सी और एक आईबीबीआई की वेबसाइट पे। इस पीए को देने के बाद, इस पीए को देने के बाद ये हो गए। इसको हम करते हैं आई, ये जो इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट को हम क्या करते हैं, टी लेते हैं, और टी प्लस थ्री में क्या होगा, टी प्लस थ्री में आप पीए दे दोगे, पब्लिक अनाउंसमेंट दे दो, दे दोगे टू रिसीव क्लेम। उसके इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट के विद इन फोर्टीन डेज, इसका मतलब तीन दिन हमने किसके माइनस कर दिए, तीन दिन हमने किसके माइनस कर दिए, पीए के। मतलब पीए से ग्यारह दिनों में आपको, पीए से ग्यारह दिनों में या फिर इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट से फोर्टीन डेज में, यहां से कितने हो गए, फोर्टीन डेज हो गए, और यहां से कितने हो गए, इलेवन डेज में आपको क्या करना है, सबमिट करने। क्रेडिटर्स क्या करेंगे, सबमिशन ऑफ क्लेम्स करेंगे, सबमिशन ऑफ क्लेम्स। इसमें फाइनेंशियल क्रेडिटर होंगे, ऑपरेशनल क्रेडिटर होंगे, वो अपने अपने क्या करेंगे, क्लेम सबमिट करेंगे किसको, इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को within fourteen days from ICD या within fourteen days from appointment of interim resolution professional. ये दोनों डेट सेम ही होती हैं। एक केस बताया था मैंने आपको जिसमें अलग होती है, हम अभी अभी के लिए हम मान के चलते हैं कि डेट सेम ही है। सबमिशन ऑफ क्लेम्स आ गया, कितने दिन हो गए यहाँ, चौदह दिन हो गए आपके, कितने, फोर्टीन डेज हो गए आपके। विद इन फोर्टीन डेज आपका इतना प्रोसेस हो गया। एक तो आपका पीए आ गया, मोराटोरियम डिक्लेयर हो गया और सबमिशन ऑफ क्लेम्स भी हो गया। उसके बाद इंटेरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल क्या करेगा, इंटेरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल का काम है वेरिफिकेशन ऑफ क्लेम्स करना।
Within seven days क्या करेगा वो, within seven days from last date for receipt of claims या फिर of receipt of claims, within seven days क्या करेगा, उन क्लेम्स को वेरीफाई कर लेगा कि जो क्लेम्स दिए सही क्लेम्स भी हैं कि नहीं, क्रेडिटर ने सही क्लेम्स दिए कि नहीं, उन क्लेम्स को क्या कर लेगा यहाँ पे इंटेरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल उन क्लेम्स को वेरीफाई कर देगा। देखो आपको ना क्रेडिटर को प्रूफ, क्रेडिटर को क्लेम्स विद प्रूफ देने, विदाउट विदाउट प्रूफ आप क्लेम नहीं कर सकते। इसके बाद within two days interim resolution professional को कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करनी पड़ेगी, कॉन्स्टिट्यूट कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स। क्या करनी पड़ेगी, क्रेडिटर्स की कमेटी गठित करनी पड़ेगी। कौन कौन क्रेडिटर्स हैं, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स में फाइनेंशियल क्रेडिटर्स होते हैं, operational creditors committee of creditors में, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स में नहीं होते। In case if there is no financial creditor, in case there is no financial creditor, तो उस केस में क्या होगा, 18 लार्जेस्ट ऑपरेशनल क्रेडिटर क्या होंगे, 18 लार्जेस्ट ऑपरेशनल क्रेडिटर हमारी सीओसी में होंगे। एक बार फिर बताता हूं कि आपकी कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स में सिर्फ फाइनेंशियल क्रेडिटर्स होंगे। अगर आपकी, अगर कॉर्पोरेट डेटर के कोई भी फाइनेंशियल क्रेडिटर नहीं है तो उसमें क्या होंगे, 18 लार्जेस्ट ऑपरेशनल क्रेडिटर होंगे। कॉन्स्टिट्यूट करेगा विद इन टू डेज में। अब ये डेज कैलकुलेट देखो कितने हो गए, एक तो इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट, उसके तीन दिन में क्या करना था हमें, पीए देनी थी। ग्यारह दिन में क्या करना था, सबमिशन ऑफ क्लेम्स करना था। उसके सात दिन में क्या करना था, वेरिफिकेशन ऑफ क्लेम्स करना था। और उसके दो दिन में क्या करना था हमें, उसके दो दिन में क्या करना था, कॉन्स्टिट्यूट करनी थी सीओसी। ये टोटल 23 डेज हो गए हैं, 23 days from insolvency commencement date. अब जो ये जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हुई है, इस कमेटी में क्या होगा ये डिस्कस करते हैं। ये जानते हैं कि इस कमेटी में सबसे पहली मीटिंग में क्या होगा। इंटेरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल में, इंटेरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल में मीटिंग कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर ली। उसके बाद ये कराएगा first meeting of, first meeting of committee of creditors. First meeting ये कब कराएगा, विद इन सेवन डेज।
within seven days. ये कितने हो गए? तेईस इतने हो गए थे, सात और हो गए। Thirty days from insolvency commencement date first meeting होगी हमारी। Within thirty days of insolvency commencement date क्या होगी? फर्स्ट मीटिंग होगी कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स की। कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स में अब इसकी जो अपॉइंटमेंट थी ना इंटरिम रेजोल्यूशन की प्रोफेशनल की अपॉइंटमेंट सिर्फ first meeting of committee of creditors तक ही थी। यह क्या हो जाएगा? इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल रिटायर हो जाएगा और committee of creditors final resolution professional appoint कर लेंगे। ये फाइनल मेरा वर्ड है, कोड में रेजोल्यूशन प्रोफेशनल लिखा है। कोड में इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल लिखा है और फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को रेजोल्यूशन प्रोफेशनल लिखा है। मैंने आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे क्या लिख दिया? फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल। ये क्या करेंगे? 66% वोट से, 66% वोट से क्या करेंगे? फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को अपॉइंट कर लेंगे। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद क्या होगा, जो फंक्शंस होंगे ना इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के जो फंक्शंस होंगे ये रेजोल्यूशन प्रोफेशनल, अब वो सारे फंक्शन कौन करेगा? Final resolution professional. एक सेकंड आपको थोड़ा आउट ऑफ दिस ये टाइमलाइन के बाहर लेके जा रहा हूं कि इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के फंक्शंस क्या क्या होंगे। क्या होता है ना, जिस दिन पे जिस दिन पे हमने पहले भी डिस्कस किया था इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट होता है इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट पे, तो क्या होता है बोर्ड की पावर्स क्या हो जाती है, सस्पेंड हो जाती है। Board of power, board of directors की पावर क्या हो जाती है, सस्पेंड हो जाती है। और management of affairs of CD किसके पास चला जाता है, इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के पास। सारी पावर, बोर्ड्स की सारी पावर किसके पास आ जाती है, इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के पास। ये हमने पहले भी डिस्कस किया था। और यहाँ पे क्या किसके पास चली जाएंगी, फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के पास। ऐसा भी हो सकता है कि जो इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल है इसी को हम फाइनल, इसी को सीओसी क्या करे, फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट कर ले। देखो अच्छे से काम कर रहा है, नॉलेज भी उसको अच्छी है इस केस के बारे में, सीआईआरपी के बारे में उसको पता भी है कि इस सीडी के बारे में क्या क्या है, तो हो सकता है उसी को अपॉइंट कर ले या किसी और को अपॉइंट कर ले। ये किस पे डिपेंड करता है, सीओसी पे डिपेंड करता है। इसके बाद फाइनल रेजोल्यूशन प्रोफेशनल क्या करेगा, final resolution professional appointment of valuers कर लेगा।
ये क्या करेंगे, फेयर वैल्यू ऑफ एसेट्स या लिक्विडेशन, या लिक्विडेशन के टाइम पे जो भी फेयर वैल्यू होगी, जो भी एसेट्स लायबिलिटी की फेयर वैल्यू होगी, वो कौन कैलकुलेट करेगा, एस वो फेयर वैल्यू कौन बताएगा, वैल्यूअर बताएगा, रजिस्टर्ड वैल्यूअर बताएगा। दो रजिस्टर्ड वैल्यूअर क्या हो जाएंगे, अपॉइंट हो जाएंगे। इसके बारे में इन डिटेल आगे आएगा, अभी के लिए सिर्फ इतना ही लिख लो। उसके बाद submission of information memorandum. Information memorandum क्या होता है ये देखते हैं। आईआरपी क्या करेगा, इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल क्या करेगा, सबमिट करेगा information memorandum to COC, to committee of creditors. Information memorandum में क्या क्या होगा, लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होंगे, पिछले साल के क्या होंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होंगे, और क्या होंगे, हमारी लिस्ट ऑफ क्रेडिटर्स होगी, कौन कौन हमारे क्रेडिटर्स हैं, उनके क्लेम्स क्या क्या हैं, list of creditors with their claims. उसके बाद क्या होगा, कंपनी के पास एसेट्स कितनी है, लाइबिलिटीज कितनी है, इसके बारे में डिटेल्स होगी। उसके बाद क्या होगा, कंपनी के मेंबर्स कौन कौन है, कंपनी के लिस्ट, लिस्ट ऑफ मेंबर्स। उसके बाद कंपनी के एम्प्लॉयज़ कौन कौन है, वर्कर कौन कौन है, कितने एम्प्लॉयज़ हैं, कितने वर्कर्स हैं, और उनका अगर क्लेम है तो उनका क्लेम। उसके बाद कंपनी पे कोई लिटिगेशन चल रही है उसके बारे में details, etcetera etcetera. Information memorandum में इतनी सारी डिटेल्स होंगी। अपॉइंटमेंट ऑफ वैल्यूअर कब अपॉइंट होगा, within 7 days but not later than forty seventh day. तो इसका मतलब ये क्या हो गया, टी प्लस फोर्टी सेवन में हमारा क्या आ गया, appointment of valuer. Submission of information memorandum to COC कब होगा, within 2 weeks of appointment but not later than, but not later than 54 days. तो इसका मतलब टी प्लस फिफ्टी फोर में हमारा क्या आ गया, submission of information memorandum to COC. इतना आप नोट कर लो, फिर हम आगे चलते हैं।
हमने कहाँ तक डिस्कस कर लिया? हमने ये डिस्कस कर लिया कि इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम किसको देगा, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल सीओसी को। इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम पढ़ के सीओसी को क्या पता चलेगा कि हमारे पास कितना पैसा है कंपनी के पास, उसके कितने क्रेडिटर्स हैं, कितने मेंबर्स हैं, क्या क्या क्लेम्स हैं, और कंपनी के बारे में, कॉर्पोरेट डेटर के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो सीओसी को पता लग जाएगी। इसके बाद क्या करेगा रेजोल्यूशन प्रोफेशनल का, देखो सारा काम ना रेजोल्यूशन प्रोफेशनल होगा कौन, पीसीएस, मेनली सीएस ही होगा। आप क्या करते हो, इंसॉल्वेंसी का एग्जाम देते हो और आप इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बन जाते हो। उसकी भी क्या है, कुछ क्राइटेरियाज हैं। पीसीएस को सारी नॉलेज है IBC के बारे में, और सारा काम किसको करना है आपको, पीसीएस को, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल या रेजोल्यूशन प्रोफेशनल को। इसके बाद आपका काम क्या आता है ये देखो। इसके बाद जब आपने इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम सबमिट कर दिया सीओसी को, उसके बाद आप क्या करोगे, आप पब्लिश करोगे, पब्लिश करोगे, इनवाइट करोगे क्या, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट। आप लोगों को कहोगे ये कंपनी कहाँ जा चुकी है, IBC में जा चुकी है, इसका सीआईआरपी चल रहा है। जिसको इस कंपनी को टेक ओवर करना है वो क्या करे, रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करे। उसके लिए क्या करो, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दो। इसका मतलब आपको आज ही, आज की आज क्या कहते हैं वो नहीं करना, आपको आज की आज रेजोल्यूशन प्लान नहीं देना, अभी आपको सिर्फ एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट देना है कि हम इंटरेस्टेड हैं। आपको अपने बारे में डिटेल्स देनी है और आपको ये बताना है कि हम क्राइटेरिया, सारे क्राइटेरिया फुलफिल कर रहे हैं। कुछ क्राइटेरियाज देखो ना, सीओसी आगे देखो चीजें खुलेंगी बहुत ज्यादा, अभी के लिए समझो कि कुछ क्राइटेरिया डिसाइड करेगा कौन, सीओसी, किसके लिए, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट के लिए। तो रेजोल्यूशन एप्लीकेंट भी बोलेगा कि हाँ हम इस क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं और इसलिए हम क्या कर रहे हैं, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हैं। तो क्या करेगा, फॉर्म जी में रेजोल्यूशन प्रोफेशनल पब्लिश करेगा, इनवाइट करेगा expression of interest, invitation of expression of interest in form G, किसमें, वही दो न्यूज़पेपर में और दो वेबसाइट में, सेम बात। उसके बाद ये कब होगा, हमारा टी प्लस फिफ्टी फोर तक हो गया, T plus seventy five insolvency commencement date से सेवेंटी फाइव डेज के बाद ये काम होगा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का। उसके बाद मिनिमम आपको ना इस फॉर्म जी में इनविटेशन में लिख मिनिमम पंद्रह दिन देने पड़ेंगे, मिनिमम फिफ्टीन डेज तो देने ही पड़ेंगे। लोगों को इनवाइट कर रहे हो आप, लोग सबमिट करेंगे, सबमिशन के लिए आपको मिनिमम फिफ्टीन डेज देने पड़ेंगे। फिर लोग क्या करेंगे, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट क्या करेंगे, सबमिशन करेंगे, Submission of expression of interest that we are interested in taking over the corporate debtor, हम सारी लाइबिलिटीज पे करेंगे और ये हमारा रेजोल्यूशन प्लान है। रेजोल्यूशन प्लान देखो बाद में आएगा, अभी तो सिर्फ क्या आ रहा है, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है। कितने दिन में, 15 दिन में। 75 प्लस 15 कितना हो गया, टी प्लस 90 डेज पे हमारा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आ गया। इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट से 90 डेज में हमारा क्या हो गया, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, इंटरेस्ट आ गया। इसमें क्या होगा, we are interested in submitting resolution plan, हम रेजोल्यूशन प्लान सबमिट करेंगे। तो ये क्या आ गए, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स आ गए। इसको क्या बोलते हैं, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स। इसके बाद क्या होगा, within ten days, within ten days, इसका मतलब टी प्लस हंड्रेड डेज, उस पर क्या होगा, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल प्रिपेयर करेगा लिस्ट ऑफ प्रोविजनल लिस्ट बोल सकते हैं, लिस्ट ऑफ प्रोविजनल लिस्ट, इसको बोलो provisional list, provisional list of resolution applicants, कि ये क्या है हमारे रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स हैं, ये लिस्ट प्रिपेयर करेगा। ये क्या होगा, टी प्लस हंड्रेड। उसके बाद 5 दिन का टाइम मिलता है, 5 डेज का टाइम मिलता है। 5 दिन में क्या करो, अगर आपको ऑब्जेक्शन है किसी को, रेजोल्यूशन रेजोल्यूशन एप्लीकेंट को ऑब्जेक्शन है, उसका नाम नहीं डाला इस लिस्ट में, तो क्या कर सकता है, ऑब्जेक्शन ले सकता है। ऑब्जेक्शन टू प्रोविजनल लिस्ट, जो लिस्ट बनाई है रेजोल्यूशन प्रोफेशनल में, ये कौन है, प्रोस्पेक्टिव रेजोल्यूशन एप्लीकेंट। अगर इनको कोई ऑब्जेक्शन है तो क्या कर सकते हैं, विद इन 5 डेज वो ऑब्जेक्शन दे सकते हैं। उसके बाद with in with in 10 days, इसका मतलब T plus one hundred fifteen final list बनेगी, final list of resolution applicants. एक फाइनल लिस्ट तैयार हो गई है, ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन सब कुछ के बाद एक फाइनल लिस्ट तैयार हो गई है कि ये लोग हैं हमारे रेजोल्यूशन एप्लीकेंट्स जो फाइनल है। अब इनका प्लान देखते हैं किसका अच्छा प्लान होगा, उस हिसाब से हम डिस्कस करेंगे, उस हिसाब से हम डिस्कस करेंगे क्या कि किसका प्लान हम अप्रूव करें। देखो अगर आप मेरी एमसीएस की क्लास देख रहे हो तो आपको एक सेक्शन 29 पे केस था, वो केस क्या था वहां पे आप जाके पढ़ सकते हो। उसमें क्या था, बैकडोर एंट्री होती है प्रमोटर्स की, वो यहाँ पे अभी भी आएगा, वो चीज़ यहाँ पे भी आएगी सेक्शन 29 ए में।
तो अगर जिस बच्चे ने वो क्लास अटेंड करी है तो वो यहाँ पे चीज़ें रिलेट कर पा रहा होगा कि ये जो ऑब्जेक्शन है, देखो जो बैकडोर एंट्री प्रमोटर्स, जो डिफॉल्टिंग कंपनी के डिफॉल्टर प्रमोटर हैं, डिफॉल्टिंग डायरेक्टर हैं, जिनकी वजह से कंपनी सीआईआरपी में गई है, उनको हम क्या करेंगे, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट नहीं देने देंगे। ऐसा, ऐसा क्यों होता है, क्या होता है, वो सब उस क्लास में डिस्कस कर रखा है हमने। तो उनको तो स्ट्रेट अवे ही रिजेक्ट कर देंगे अगर वो रेजोल्यूशन, वैसे तो रेजोल्यूशन एप्लीकेंट बन ही नहीं सकते, अगर मान लो उन्होंने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दे भी दिया तो उनको तो स्ट्रेट अवे रिजेक्ट ही कर देंगे, वैसे तो वो एलिजिबल ही नहीं है। उसके बाद जो जो इनएलिजिबल या जिस जिसको रिजेक्ट करना होगा वो भी यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा और final list of resolution applicants बन जाएगी। उसके बाद टी प्लस वन थर्टी फाइव, एक सौ पैंतीस दिन में क्या होगा, रिसिप्ट ऑफ रेजोल्यूशन प्लान्स। अब क्या करो, आप रेजोल्यूशन प्लान्स बनाने शुरू कर दो। अगर आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हो तो यहीं से आप क्या करो, अपना रेजोल्यूशन प्लान बनाना शुरू कर दो और T plus one, one thirty fifth day तक क्या करो, अपना रिसिप्ट ऑफ रेजोल्यूशन प्लान्स हमारे पास आ जाने चाहिए। उसके बाद, उसके बाद रेजोल्यूशन प्लान सबमिट अगर आपने रिसिप्ट कर लिया रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के बाद क्या आ गया आपका, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल के पास आपका रेजोल्यूशन प्लान आ गया। टेक, आप टेक ओवर करने जा रहे हो कंपनी, आप कंपनी टेक ओवर करने जा रहे हो, उसका रेजोल्यूशन प्लान दे रहे हो कि हम सामने वाला रेजोल्यूशन एप्लीकेंट क्या कह रहा है, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट ये कह रहा है, रेजोल्यूशन एप्लीकेंट ये कह रहा है कि हम आपका जो सीडी के लाइबिलिटीज पे ऑफ कर देंगे और ये हमारा प्लान है, ये हमारी टेक ओवर की स्कीम है, वो ये सब चीज़ें बता देगा अपने रेजोल्यूशन प्लान में। उसके बाद क्या होगा, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल सबमिट कर देगा रेजोल्यूशन प्लान टू सीओसी। अब सीओसी इसको क्या करेगी, अप्रूव करेगी। अप्रूव करेगी कौन, सीओसी रेजोल्यूशन प्लान को। जो प्लान उन्हें सही लगेगा उस प्लान को वो अप्रूव कर देगी। उसके बाद आप करो submit resolution plan to NCLT. ये होगा आपका T plus one sixty five days में, मतलब रिसिप्ट ऑफ रेजोल्यूशन प्लान के विद इन थर्टी डेज में आपको क्या करना है, सबमिट करना है एनसीएलटी को। और इसी बीच, इसी इन्हीं तीस दिनों में, यहां से लेके इस तीस दिनों में आपको क्या करना है, सीओसी को सबमिट भी करना है और सीओसी अप, से अप्रूव भी करवाना है। ये क्या हो गया आपका, बीच में तीस दिन का टाइम है सीओसी को सबमिट करने का, सीओसी से अप्रूव करवाने का। उसके बाद एनसीएलटी क्या करेगा, अप्रूव करेगा रेजोल्यूशन प्लान को अगर सब कुछ सही है, या फिर रिजेक्ट करेगा अगर सब कुछ सही नहीं है। अभी के लिए मान के चलते हैं एनसीएलटी ने अप्रूव कर दिया। एनसीएलटी के पास वन एटीएथ डे, यहाँ पे आपके 180 दिन कंप्लीट होते हैं। 180 डेज आपका इंसॉल्वेंसी कमेंसमेंट डेट से आपको 180 दिन में सीआईआरपी प्रोसेस खत्म हो करना है, और यहाँ पे 180वें दिन आपका अप्रूवल आ जाना चाहिए एनसीएलटी की तरफ से, और यहाँ आपका खत्म होता है इंसॉल्वेंसी सीआईआरपी का process, corporate insolvency resolution process. ये पूरा प्रोसेस था, ये यहाँ पे जाके खत्म होता है। I hope आपको ये procedure पूरा समझ आया होगा। ये procedure को आप संभाल के रखना, जैसे जैसे हम आगे चलेंगे इसमें डिटेल्स और इंफॉर्मेशन और भर-, भरती जाएगी, ये और फिल होता जाएगा, और जो छोटी छोटी डिटेल्स हैं और जो और बहुत सी डिटेल्स अभी आने, आने वाली हैं। ये मत समझना कि सीआईआरपी यहाँ पे खत्म होता है, ये सिर्फ एक procedure है। यहाँ पे आपको पता लग गया कि आगे चीज़ें कैसे चलेंगी, आगे चीज़ें कैसे मूव होंगी। डिफॉल्ट होगा, एप्लीकेशन लेगी, अपॉइंटमेंट होगा, और जो भी रेजोल्यूशन प्रोफेशनल करेगा, और उसके बाद क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा हमारा सीआईआरपी प्रोसेस। देखो बहुत सी चीज़ें अभी आने वाली हैं, तो बने रहना इस लेक्चर्स के साथ। Thank you for watching.